बरसात की वज़े से बादित होई टामाटर की सप्लाई ने कीमतों को आसमान पर पहुचा दिया है गुरुबार को देश में टामाटर का ओसत मॉडल भाव 80 रुपर प्रतिकलो दर्ज किया गया एक महीना पहले मॉडल प्राइस भाव 40 रुपर प्रतिकलो था यानि महीने भर में 100% कीमतों में तेजी हो गई उत्तर भारत में अभी बरसात की शुरुबात होई है अभी से सप्लाई बादित होना शुरू हो गई आगे चलका बरसात और ज़्यादा बढ़ने की संभावना है ऐसे में टेमाटर की इस्तिती सोचिए क्या हो सकती है दूसरी और अनाज की महगाई और बढ़ने की संभावना जटाई जा रही है क्योंकि गेहों की कीमतों में जोड़दार उच्छा लाया है बीते एक महीने के दोरान गेहों की कीमतों में प्रतिकुंटल 110 रुपए से जादा की तेजी आई है एक महीना पहले दिल्ली में भाव 2600 रुपए प्रतिकुंटल था जो गुरुवार को 2700 रुपए पर प्रतिकुंटल पर पहुंच गया यहों की कीमतें बढ़ने की वजए से अब आटा, ब्रेड, बिसकेट, गेहों से बनने वाले तमाम प्रोडक्ट भी महेंगे हो सकते हैं ऐसा लग रहा है सर थाली पर क्या असर पढ़ने की संभावना आप देख रहे हैं आगे कई महत्वपून बढ़ना हुए हैं मानसून की आमद के साथ खाद्य महंगाई के क्षेतर में जो कई आयामों से अब बढ़ती दिखाई दे रही है और यह चुनोती आरबिया के लिए आने वाले महीनों में और महत्वपून बढ़ी होने वाली है और इसमें कई ऐसे फैक्टर्स हैं कई ऐसे कारक हैं जो आम तोर पर अब सरकार और रिजर्बैंक के नियन तरण में नहीं दिखाई दे रहे है अगर आप पूरी तरह से थाली को देखें खादे थाली को देखें जिसको जिसे क्रिसिलिक जिसका इंडेक्स लेकर आता है जिसे थाली इंडेक्स कहा जाता है जिसे रोटी राइस रेट कहा जाता है जून के महीने में थाली की कीमत में करीब विज थाली की कीमत में 10% की बढ ही आती है क्योंकि एक फसल आचुकी होती है रभी की और मानसून की तैयारियां हो रही होती और खरीब की फसल की तयारी सामने होती, पर ऐसा अब नहीं हो रहा है भारत की खादे महंगाई का पूरा स्उरूप भी बदल गया है, तीन जो महतुपून फैक्टर हैं खादे महंगाई के जिनकों की तकनीक की भाषा में आप टॉप कह सकते हैं टमेटो ओनियन और पोटेटो इन तीनों की कीमतों में रिकार्ड बढ़ोतरी हुई है करीब तीस परसेंट शालेस परसेंट और 69 परसेंट की बढ़ोतरी हुई और इसके कारण सबजिय में हुई जब पिछले सबतहा सरकार ने गेहों के भंडारण पर नई स्टॉक लिमिट्स लगाई और ये भी कहा कि ट्रेडर्स के पास और रिटेलर्स के पास जाकर इसकी जाच और परताल की जाएगी यानि यह माना जा रहा था कि संकेत जाएगा बाजार को कि गेहों की की किमतें कम होंगी लेकिन गहों की कीमतें उसके बाद भी बड़ती दिखाई दे रही एराइवल्स कम हैं और राइस की कीमतों भी खरीफ की फसल से पहले बड़ोतरी दिख रही है राइस की कीमतों में बड़ोतरी और गहों की कीमतों में बड़ोतरी मिलाकर पूरे के पूरे प चक्र से एक तरह से अलग हो चुकी फसलों का चक्र इसकी इसे पर नियंतरन करने में इसे कम करने में प्रभावी सावित नहीं होता है तो इसलिए अब रिजर्ब बैंक की चुनोती इस मानसून के साथ और बढ़ने वाली है दूसरी चीज़े कि खरीफ की फसल से पहले ही